हेलो फ्रेंद्स, वेलकम बैक तो माई चैनल डिवाइन रसीपीस, आप सब का स्वागत है, आज बनेंगे मश्रूम राइस, तो अगर आप भी मश्रूम लवस है, तो इसे जरूर ट्राइ कीजिए, बहुत ही इजी है, सिंपल है, और बहुत ही टेस्टी बनती है ये, दिलिश इसमें दो बे लीफ डाल रही हूँ, एक सिनमन का टुकडा डाल रही हूँ, और पांसे छे लॉंग डाल रही हूँ, मैं, इसमें एक बड़ी चमच नमक आड़ कर रही हूँ, सॉल्ट को आप अपने तेस्ट के हिसाब से भी डाल सकते हैं, इसमें मैं थोड़ा सा नीबू आड़ कर रही हूँ, नीबू से जो है राईस बहुत ही खुले-खुले बनेंगे आपके, बिल्कुल चिपकेंगे नहीं वो, आप ऐसे भी साधी भी राईस बनाते हैं तो उसमें भी आप लेमन एड़ कर सकते हैं, और अब मैं इसमें राईस एड़ कर रही हूँ, यहाँ पर मैंने राईस को आधे गटे के लिए बिगा दिया था, राईस होते हैं तब तक हम यहाँ पर तड़का देते हैं, यहाँ पर ओईल में मैंने मश्रूम एड़ किये हैं, सेचे से सॉटे कर लेंगे अब देख सकते हैं, मश्रूम अब थोड़ी से सॉफ्ट हो गया है, यह हमारे मश्रूम रेड़ी है, हम इसको निकाल लेते हैं, अब यहाँ पर तेल में मैंने दो बड़ी इलाइची एड़ की है, साथ में पान से छे हरी मिर्श मैंने डाली है, और यहाँ पर मैंने जिंजर गालिक का पेस्ट डाला है, सच्छे से मिला लेंगे, यह मश्रूम मैं एड़ कर लेती हूं इसमें, अब हम हमारे राइस जो थे बॉइल की हुए वो एड़ करते हैं, राइस को हमें 70-80% ही पकाना है, से अच्छे से मिक्स कर लेंगे, और यह हमारे मश्रूम राइस रेड़ी है, सर्फ करने के लिए इसे आप बनाईए, यह बहुत ही इजी है और अगर आपको मश्रूम पसंद है तो यह आपको जरूर पसंद आएगे, अगर आपको हमारी रेसीपी पसंद आई तो यह से लाइक, शेर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए थैंक यू